नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। सूर्यास्त के बाद ये पांच काम करने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा हमारे जीवन पर पड़ती है। हर इंसान चाहता है कि उसे धन लाभ हो, उसकी आर्थिक तरक्की होती चली जाए। सूर्यास्त के बाद इन कामों को करने से मां लक्ष्मी की कृपा मिलती है। कौन से ऐसे काम है, चलिए जानते हैं। सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य दरवाजे पर दीपक जरूर जलाना चाहिए, चाहे आप तेल का जलाएं चाहे आप घी का जलाएं। ऐसा करना बेहद ही शुभ माना जाता है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है और माता लक्ष्मी की कृपा बनती है और हमारे जीवन में धन की वर्षा होती है। शाम के समय इंसान को कुछ देर के लिए मौन धारण कर लेना चाहिए, यानी बिल्कुल शांत रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। साथ ही हमारा जो स्वास्थ्य होता है वो भी बेहद अच्छा होता है। शाम के समय घर में पूर्वजों की तस्वीर को नमन जरूर करना चाहिए। घर के मंदिर में पूर्वजों के नाम का एक दीपक जला देना चाहिए, लेकिन घर के मंदिर में पूर्वजों की फोटो नहीं लगानी चाहिए। सूर्यास्त के बाद ये उपाय जरूर करना चाहिए। सूर्यास्त के समय घर के किसी भी सदस्य को सोना नहीं चाहिए। शाम के समय सोना अशुभ माना जाता है। इससे जीवन में नकारात्मकता आती है, निगेटिव एनर्जी आती है। घर के सभी हिस्सों में लाइट और बल्ब जलाकर जरूर रख देना चाहिए। घर में अंधेरा रखना अशुभ होता है, क्योंकि माँ लक्ष्मी ऐसा करने से नाराज होती हैं। तो अगर शाम के समय आप ये सारी चीज़ें करते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है, धन की देवी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, घर में जितनी निगेटिव एनर्जी होती है वो दूर होती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय श्री श्याम, जय माता दी।